आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि घर में बुद्धा की मूर्ती रखने से क्या-क्या फायदे होते हैं घर में संपन्नता, सफलता और आर्थिक सम्रिद्धी लाने के लिए हर कोई इनसान अपनी तरफ से बहुत सारे प्रयास करता है लेकिन फिर भी उसे सफलता, संपन्नता और शान्ती नहीं मिलती कई बार अंजाने में हम घर में ऐसी चीजे लाते हैं जिसमें नकारात्मक उर्जा का वास होता है जो हमारे घर में नेगेटिविटी को ज्यादा फैलाने का काम करती है और इसी नेगेटिविटी के वजह से आपको मानसिक तनाव होता है आपका किसी भी काम में मन नहीं लगता आप जो भी काम करते हैं उसमें असफल होने लगते हैं और ऐसी चीजे घर में रखने से वहाँ पर वास्तु दोश निर्मान होता है और ऐसे वास्तु दोश आपके लिए बहुत ही घातक साबित हो सकते हैं. जैसे कि आपके घर में हमेशा बीमारियों का रहना, बच्चों के पढ़ाई में मन ना लगना, ऐसी समस्याओं से आपको सामना करना पर सकता है. ऐसे मैं आपको फैंग शुई में कुछ गैजेट अपने घर में रखने चाहिए. फैंग शुई के गैजेट आपके घर में नेगेटिविटी को बाहर निकाल देते हैं, और पॉजिटिव एनरजी आपके घर में लाते हैं. वैसे तो feng shui में ऐसे काफी product है, जो आपके घर की negative energy को बाहर निकालने का काम करती है लेकिन इस वीडियो में हम आपको बुद्धा की मूर्ती घर में रखने से किस तरह आप अपने घर को positive energy से भर सकते हैं यह बताने वाले है वैसे बुद्धा की मूर्ती feng shui में काफी लाबदायक मानी जाती है घर में बुद्धा की मूर्ती लाने से वहाँ पर सकारात्मक उर्जा का वास होता है घर में खुशाली आती है, संपन्नता आती है, लेकिन आपको इसे सही दिशा में ही रखना चाहिए तभी आपको इसका फाइदा मिल सकता है वैसे तो बजार में बुद्धा की अलग-अलग मूर्तियां होती है और उनके भी अलग-अलग रहस्य होते है जो अलग-अलग प्रभाव देते हैं और अलग-अलग लाव देते हैं इस बुद्धा की मूर्ती को आपको अपने घर के प्रवेश द्वार के सामने रखना चाहिए जिससे आपके घर में सकारात्मक उर्जा आती है और नकारात्मक एनरजी बाहर चली जाती है बुद्धा की मूर्ती बच्चों के कमरे में रखने से वहाँ पर बच्चों का कॉंसेंट्रेशन पावर पर जाता है, वह अपने पढ़ाई में काफी फोकस हो जाते हैं अगर आपका ओफिस है तो इसे आप अपने ओफिस के टेबल पर भी रख सकते हैं, इससे वहाँ पर सकारात्मक एनरजी का निर्मान होता है और आपका व्यापार सफलता की ओर बढ़ने लगता है अगर आप अपने घर में सुख शान्ती चाहते हैं तो घर में बुद्धा की मूर्ती रखना यह एक सही विकल्प माना जाता है बुद्धा की मूर्ती आपके घर में सुख और शान्ती लाने का काम करता है फैंक शुई में लाफिंग बुद्धा की प्रतिमा घर में रखने के कई फायदे हैं अगर आपको यह वीडियो देखना है तो लिंक आई बटन में है यहाँ पर हमने डिटेल में लाफिंग बुद्धा के बारे में बताया है अगर आप भी अपने घर में फैंक शुई के गैज़ेट लाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है यहाँ पर आपको सस्ते से सस्ता फैंक शुई प्रोड़क्ट मिलता है जिसका यूज करके आप अपने घर में सकारात्मक उर्जा को बढ़ा सकते है अगर आपको इसी तरह फैंक शुई और वास्तु शास्त्र संबंधित वीडियो देखना पसंद है तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए